कलर्स पर प्रिसारित हुआ शो इश्क में मर जावा एक लव थ्रिलर शो रहा था जिसके पहले सीजन में अक्ट्रस अलिशा पवार ने बतौर लीड हिरोईन बहुत ही बहतरीन अक्टिंग कर दर्शकों का दिल जीता था वहीं अब इस शो के सीकुल में अक्ट्रस हैली शा बतौर लीड रोल में दमदार अक्टिंग कर लोगों का दिल जीत रही है यूँ तो दोनों ने ही शो के टाइटल के कॉर्डिंग अपने अपने करदार को निभा कर बेस्ट अक्टिंग की है लेकिन दोस्तों इस शो के इन तक बनी रहिए और साथ ही अपनी फेवरिट अक्ट्रस के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें किरू करते हैं इश्क में मरजामा सीजन बन की अलिशा पवार से इन्होंने शो में आरोही और टीना का करदार निभाया था और इनके ओपोसिट शो में अर्जुन बिजलानी नजर आये थे पर शो का सारा क्रेडिट इन्होंने अपनी दमदार एक्टिंग से अपने नाम कर लिया था जहां ये शओ में आरोही बन जितने शिदत से प्यार करती हैं उसे शिदत से ताराबन अपने प्यार का बदला लेती हैं इनके दोनों ही किरदार में इनके अलग-अलग अंदाज वाले अबनें नहीं दर्षिकों के दिलों पर एक गहरी छाप छोड़ी थी जिसक क्रिमिनल को पकड़ने के लिए उसकी मदद करती है शो में इनका करदार एक ऐसी लड़की का है जो अपने प्रेमी से बहुत प्यार करती है और इसके लिए किसी भी हद तक जा सकती है इसे लिए तो वो अपने प्रेमी के लिए क्रिमिनल के करीब जाती है ताकि वो उसे लेकिन अगर बात करें इश्क में मरजामा में किस अक्ट्रस ने की बेहतरीन अक्टिंग तो जहां अलीशा ने आरोही के रूप में अपने प्रेमी के लिए अटूट प्यार और तारा के रूप में बदले की चाह को अपने दमदार अबने से बहुत ही खुपसूर्ती से वहीं हैली ने अपने प्रेमी के लिए किसी भी हद तक गुजरने वाली लड़की के करदार को अपने दमदार अबने से बहुत ही अच्छे से दर्शिकों के सामने पेश कर आ है लेकिन कहीं न कहीं आज भी दर्शिकों के दिलों में अलीशा है इश्क में मर जौमा की बेस्ट अक्टरस के रूप में शुमार है क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने दोनों किरदारों में बेहतरीन प्रदेशन किया है वो वाग इला जवाब था पर इसका मतलब यह नहीं कि हैली बुरी अक्टिंग कर रही है वो भी बहुत ही अच्छी अक्टिंग कर रही है तो दोस्तों आपको हैली और अलीशा में से इस शो में किसकी अक्टिंग सबसे ज़्यादा पसंद आई आप हमें उनका नाम कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही टीवी इंडस्ट्री से जोड़ी ऐसी मसालेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलें